Hey guys welcome back to my YouTube channel Mirror पे आप लोग को फिर से स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं गोपालपुर और संबलपुर के बीच जो नया रेलवे रेलवे नया रेलवे लाइन बनने वाला है उसके बारे में। <clears throat> तो चलिए जानते हैं क्या अपडेट आया है इसके बारे में। तो पिछले गुरुवार को एक एक ट्वीट आया था रेलवे की तरफ़ से और ये कंफर्म हो चुका है कि ये रेलवे लाइन जो है बनने वाला है। तो ये क्या ट्वीट था आप लोग को मैं बता दूँ। जो हमारे 2022 और 2023 और 24 के बीच जो रेलवे बजट हमारे उड़ीसा को दिया गया है, इसमें 10 करोड़ रुपया जो है गोपालपुर और संबलपुर के बीच जो नया रेलवे लाइन बनने वाला है, इसको 10 करोड़ करोड़ रुपया एलोकेशन किया गया है। तो काम शुरुआत हो चुका है, जो गोपालपुर और जगन्नाथपुर के बीच में जो रेलवे लाइन बनने वाले हैं, दस दस किलोमीटर उन, उनको फाइनल लोकेशन सर्वे के लिए अप्रूव कर दिया गया है। तो ये है दोस्तों जो नया स्टेटस है, जो गोपालपुर और संबलपुर के बीच जो रेलवे लाइन बनने वाला है। तो उसका फाइनल लोकेशन सर्वे करने के लिए दस करोड़ रुपया दिया गया था तो उसका काम गुरुवार से काम शुरुआत कर दिया गया है। और हमारे जो उड़ीसा के जो रेल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट लिमिटेड जो रेलवे के वर्क देखता है, वो फाइनल सर्वे करेगा और और इसके बाद हमारे सेंट्रल को सेंट्रल को इसको भेजेगा। और उसके बाद सेंट्रल और हमारे राज्य सरकार के बीच इसको लेके एक एक डीपीआर प्रस्तुत होगा और उसके बाद और और उसके बाद ये रेल लाइन पूरा काम होगा और इसमें बजट अधिक से अधिक अगले पिछले साल अगले साल और से ज़्यादा ज़्यादा बजट लोकेशन किया गया किया जाएगा। तो दोस्तों इसको पहले 2022 2020 और 21 में इसको प्रस्तावित किया गया था इसको सर्वे काम करने के लिए और इसमें दो हज़ार नौ सौ पचहत्तर करोड़ रुपया लगेंगे बोल के इसको कहा गया था। लेकिन इसको फ़िलहाल के रूप में देखने से अभी के हालात में इसको कम से कम दस हज़ार करोड़ रुपया इसको कंप्लीट करने के लिए लगेंगे, कम से कम दस हज़ार करोड़। और इसमें कम से कम सोलह स्टेशन रहेंगे, सोलह स्टेशन और अड़तीस बड़े टनल अड़तीस बड़े ब्रिजेस और पाँच टनल और एक सौ एक सौ अड़तीस छोटे बड़े पुल या ऐसे छोटे मोटे टनल रहेंगे। और इसको पश्चिम उड़ीसा के संबलपुर से हमारे दक्षिण उड़ीसा के ब्रह्मपुर शहर तक कनेक्ट किया जाएगा। खासकर जो हमारे गोपालपुर बंदर है, उसको डायरेक्ट कनेक्ट किया जाएगा और हमारे जगन्नाथपुर और और एक जगह से वाई लिंक से जोड़ा जाएगा। तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाला है जो हमारे पश्चिम उड़ीसा के जो रॉ मटेरियल, कोल, मिनरल वगैरह हमारे पोर्ट तक पहुंचेगा, गोपालपुर तक। और बीच में जो ज़िले हैं जैसे कंधमाल हो, कंधमाल हो और गंजाम के जो कुछ छोटे बड़े शहर हो, कंधमाल के कुछ फुलबाड़ी, दारिंगबाड़ी ऐसे शहर हो और बहुत ही उनके लोगों को बहुत ही फ़ायदा होने वाला है रेलवे के नक्शे में जोड़ने के लिए है हमारे उड़ीसा की। तो दोस्तों आप लोग को जानकारी के लिए बता दी कि हमारे उड़ीसा की एकमात्र डिस्ट्रिक्ट है जो कंधमाल में रेलवे लिंक अभी तक नहीं है। तो इस रेलवे लाइन बनने से हमारे कंधमाल को भी रेलवे सुविधा बहुत मात्रा में मिलने वाला है। उसको जाके संबलपुर को रेढ़ाखोल में जोड़ेंगे और इसमें कम से कम गोपालपुर तक स्ट्रेच किया जाएगा जो बंद है। तो उसका फाइनल लोकेशन काम स्टार्ट हो चुका है और हमारे जगह जगह पे ऐसे छोटे छोटे पिलर वगैरह बनाने शुरुआत कर चुका है। तो तो दोस्तों ये था हमारा जो संबलपुर और गोपालपुर के बीच रेलवे लाइन बनाने का ये प्रोसेस या अपडेट। और इससे भविष्य में और ऐसे अपडेट जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए और हमारे साथ जुड़े रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए रहते हैं। जय हिंद।